Congress की ओर से अब तक चौंसठ प्रत्याशियों के नामों का ऐलान कर दिया गया है। मेरे साथ में सूर्यकांत धस्माना जी हैं, जिनको कैंट विधानसभा से इस बार प्रत्याशी बनाया गया है। सर, सबसे पहले तो ABP Ganga की तरफ से आपको बहुत शुभकामनाएं।
जी धन्यवाद।
सर, कैंट विधानसभा से आपको चुनावी मैदान में उतारा गया है, किस तरीके से तैयारी आपकी है और किस तरीके से आप 2022 के इस इलेक्शन को देखते हैं?
देखिए, मैं प्रदेश में पार्टी के संगठन में बड़ी जिम्मेदारी निभा रहा था। पार्टी ने मुझे प्रदेश उपाध्यक्ष की जिम्मेदारी के साथ साथ राज्य में जो 2022 का चुनाव है उसकी मैनिफेस्टो कमेटी का संयोजक भी बनाया हुआ है। तो राज्य में जो चुनाव पार्टी लड़ रही है, जिन मुद्दों पर लड़ रही है, उस उन तमाम मुद्दों को चिन्हित करने की, उन पर जनता की राय जानने की, जनता से इंटरेक्शन करके जनता की जो तमाम समस्याएँ संबोधित होने से रह गई पिछली सरकार में, जो पीड़ाएँ जनता की है, उन तमाम बातों पर हमने पार्टी का घोषणा पत्र तैयार किया है। तो कैंट विधानसभा तो है ही, कैंट विधानसभा के साथ साथ पूरे राज्य में जो हमारे पार्टी की आगे की रणनीति है चुनाव की, जो हमारा पार्टी का मैनिफेस्टो है, उस पर भी हमने बहुत गहनता से काम किया है। कैंट का जहाँ तक सवाल है, कैंट में जो तमाम मुद्दे पिछले दस वर्षों में जब से कैंट बनी है, उससे पहले कैंट से पहले वो तीन हिस्सों हिस्से उसके थे। एक मसूरी में था, एक लक्ष्मण चौक में था, एक देहरा खास में था। अलग अलग विधायक थे, दो जगह कांग्रेस के 2002 और 2007 में विधायक थे, एक देहरा खास में bjp के विधायक थे। कैंट बनने के बाद जो वहाँ पर तमाम सवाल जनता के, अस्पताल है प्रेमनगर का, प्रेमनगर के अस्पताल में आप ये लगाइए कि ना कार्डियक यूनिट है, ना न्यूरो यूनिट है, ना उसका उच्चीकरण हुआ है, ना सीटी स्कैन की मशीन वहाँ पर है, ना वहाँ पर एमआरआई की मशीन है। ये तमाम समस्याएँ और डेढ़ कॉन्स्टिट्यूंसी करीब लगभग लगभग चार लाख लोगों की आबादी का वो अस्पताल है, लेकिन वहाँ जो सुविधाएँ होनी चाहिए थी वो सुविधाएँ वहाँ पर नहीं है। इसके अलावा तमाम जो जल भराव के इलाके हैं, पूरी जीएमएस रोड के दोनों तरफ जो कॉलोनीज़ हैं वहाँ पर जल भराव होता है, बरसात के दिनों में वहाँ पर रहना दूभर हो जाता है लोगों का। ड्रेनेज प्लान नहीं है उस पूरे इलाके में। इसके अलावा आप पूरे चोर खाले से लेकर के और गोविंदगढ़, शास्त्री नगर, शांति विहार, टीचर्स कॉलोनी, राजीव नगर, वहाँ पर छोटी बिंदाल में हर साल बाढ़ का पानी आता है, उसकी कोई सॉल्यूशन उसका नहीं कर पाए वहाँ जो प्रतिनिधि अब तक थे। तो ये तमाम समस्याएँ हैं जिनको संबोधित नहीं किया गया, उन समस्याओं में हमने संघर्ष किया और अब हम ये कह जनता से ये विश्वास दिला रहे हैं जनता को कि हम अगर सरकार में आएंगे तो इन समस्याओं का समाधान करेंगे। प्रेमनगर में जहां बहुत बड़ी आबादी रिफ्यूजियों की है, जो पाकिस्तान और हिंदुस्तान का बंटवारा जब हुआ तो उस समय लोग यहाँ पर रिफ्यूजी बन करके आए, उन लोगों की रजिस्ट्री नहीं है। तीन हज़ार लोग ऐसे हैं जिनका वहाँ पर ज़मीन में मकान बना हुआ है, लेकिन उसका मालिकाना हक उनका नहीं है। इसी प्रकार से गांधी ग्राम है, सत्तोवाली घाटी है, न्यू पटेल नगर है, बिंदाल की बस्तियाँ हैं, इन बस्तियों का मालिकाना हक का सवाल है। इन तमाम सवालों पर हमने लड़ाई लड़ी है और अगर हम सरकार में आएंगे, वहाँ से मुझे अगर जनता आशीर्वाद देगी तो निश्चित तौर पे इन समस्याओं का समाधान हम लोग कराएंगे।
धस्माना जी, पिछले लंबे समय से ये सीट bjp के पास में रही है। हालांकि इस बार जो विधायक रहे हैं उनका निधन हो गया, उनकी पत्नी आपके सामने है, आपके सामने प्रतिद्वंदी है। किस तरह से आप चुनौती मानते हैं इस चीज़ को और आगे किस तरीके स्ट्रेटजी आपकी है?
देखिए, वो अब क्योंकि अपने को डिफेंड करने के लिए नहीं है तो उनके बारे में मैं कोई भी टिप्पणी नहीं करना चाहूँगा, लेकिन ये बात सच है कि जब से कैंट बना दस साल हो गए, 2012 में कैंट विधानसभा बनी थी और 12 में भी और 17 में भी वहाँ पर bjp के विधायक थे। उन्होंने जो मैंने आपको समस्याएं अभी गिनवाई हैं, प्रेमनगर की जो रजिस्ट्री की समस्या है वो आज से नहीं है। प्रेमनगर की रजिस्ट्री की समस्या जब से हिंदुस्तान पाकिस्तान बना, जब से बंटवारा हुआ देश की आज़ादी के बाद, तब से वो समस्या है। लेकिन वो नगर के विधायक भी रहे, वो देहरा खास के विधायक भी रहे, वो विधानसभा के अध्यक्ष भी रहे, वो मिनिस्टर भी रहे, यूपी में भी रहे, Uttarakhand में भी रहे, लेकिन उसके बावजूद इतनी बड़ी आबादी की एक समस्या उसको संबोधित नहीं कर, किया गया, तो एक बहुत बड़ी समस्या है। इसके अलावा मैंने आपको बताया कि जो छोटी बिंदाल है उसका वाटर डिस्ट्रीब्यूशन, एक छोटी बिंदाल में पांच नाले और जोड़ दिए गए, जिसके कारण पूरे इलाके में हर बरसात में पिछले कई वर्षों से वहाँ पर बाढ़ आ जाती है। उसका समाधान होना चाहिए था, वो नहीं किया गया। वहाँ पर वसंत विहार, इंदिरा नगर जैसे इलाके हैं, आशीर्वाद इनके लिए तमाम सोसाइटीज़ हैं, तमाम वहाँ पर कॉलोनीज़ हैं जहाँ बुजुर्ग लोग रहते हैं, उनके बच्चे या तो नौकरी करते हैं बाहर या पढ़ने चले जाते हैं, वो अकेले रहते हैं, उनकी सुरक्षा का कोई इंतजाम नहीं है। ये सारी समस्याएं हैं जिनको आज तक किसी ने संबोधित नहीं किया और मैं समझता हूं कि जनता इस बात को बखूबी समझ रही है और जनता को मालूम है। कोविड काल था, कोविड काल में पूरी सरकार कैद थी चार दीवारी में, लेकिन देहरादून की जनता ने कैंट के समेत पूरे देहरादून की जिले की जनता ने देखा कि किस प्रकार हम जान में हथेली में रख करके पीपी किट पहन करके लोगों की मदद करते रहे, ऑक्सीजन सिलेंडर बांटते रहे, लोगों को दवाएं उपलब्ध कराते रहे, अस्पताल नहीं मिल रहे थे अस्पताल में बेड उपलब्ध कराते रहे। तो लोगों ने हमारा काम देखा है, हमारी सेवा देखी है। तो मैं कोई बहुत बड़ी चुनौती इसलिए नहीं समझता कि इस समय तो जनता पूरे प्रदेश की परेशान है, महंगाई से त्राहिमाम त्राहिमाम कर रही है। अस्सी रुपये किलो जो सरसों का तेल मिलता था आज सवा दो सौ रुपये किलो मिल रहा है। गैस का सिलेंडर जो हमारे ज़माने में चार सौ दस रुपये का था वो रसोई गैस का सिलेंडर आज एक हज़ार रुपये में मिल रहा है। तो जनता वैसे ही परेशान है। कैंट की समस्याएं जोड़ करके जनता, मैं समझता हूं कि इस समय निश्चित तौर पे कैंट में कांग्रेस का परचम लहराएगी।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।